बद्दी की दो महिला पहलवानों का चयन भारत की अंडर 17 कुश्ती टीम के कैंप के लिए हुआ है। यह दोनों पहलवान वर्तमान में लखनऊ में इंडिया कैंप में हिस्सा बनी हैं। कैंप के बाद ट्रायल होगा। अगर यह दोनों पहलवान बेहतर प्रदर्शन करती है तो टीम इंडिया में स्थान बना सकती हैं। बद्दी की खुशी ठाकुर ने अंडर 17 में झारखंड में हुई राष्ट्रीय स्तर कुश्ती प्रतियोगिता में इकसठ किलो वर्ग में भाग लिया था। इसमें खुशी दूसरे स्थान पर रही। बद्दी की सलोनी ठाकुर ने उनचास किलो वर्ग में भाग लिया था और राष्ट्रीय स्तर पर रजत पदक जीता था। इसके बाद दोनों का चयन इंडिया कैंप के लिए हुआ। इंडियन कैंप लखनऊ में एक माह तक चलेगा। खुशी ठाकुर और सलोनी ठाकुर इस कैंप का हिस्सा बनी हैं। इन पहलवानों के कोच बालकिशन ने बताया कि लखनऊ में एक माह तक इंडिया कैंप चलेगा। इसमें पूरे देश की महिला पहलवान भाग ले रही हैं। एक माह तक इन सभी पहलवानों को देश के बड़े कोच प्रशिक्षण देंगे। कैंप के समाप्त होने पर दोबारा से ट्रायल लिया जाएगा। इस ट्रायल में अगर दोनों पहलवान अपने वर्ग में अव्वल रहती हैं, भारत की जर्सी पहनेंगी। खुशी ठाकुर के पिता बेअंत ठाकुर और सलोनी के पिता प्रवेश कुमार ने बताया कि उन्हें उम्मीद है कि बेटियां हिमाचल का नाम चमकाएंगी और भारतीय टीम का हिस्सा भी बनेंगी। ऐसी ही वीडियो को देखने के लिए ENTV के फेसबुक पेज को लाइक करें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर ज़रूर करें।